देखिए, जब पवन सिंह ने आज से दो तीन साल पहले ये बात कही थी कि तुम लोग क्या करोगे, जो पवन सिंह ने कर दिया है उसी पर रेंगे हो और जो पवन सिंह आगे करेगा उसी पर रेंगोगे, पहला ब्रांड पवन सिंह है, तब उस वक्त ये बात पवन के विरोधियों को खूब बुरी लगी थी। इतना ही नहीं, कुछ लोगों ने यह भी कहा था कि पवन सिंह के अंदर घमंड आ गया है, उनको इस बात का गुमान हो गया है कि इस पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में जो है सो पवन सिंह ही हैं, उनसे बड़ा कोई है ही नहीं। वो सफलता के घमंड में चूर हो गए हैं। पहले ब्रांड पवन सिंह है या नहीं, हमको ये नहीं पता। पहली बार भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंह ने ट्रेंड सेट किया या नहीं, ये भी हमको नहीं पता। हम ये भी नहीं जानते हैं कि पहली बार भोजपुरी इंडस्ट्री में हिंदी किसने लाया, लेकिन हम ये बहुत अच्छे से जानते हैं कि पवन सिंह ने जो कर दिया है, पवन सिंह ने भोजपुरी इंडस्ट्री में जो लकीर खींच दी है, उसको पार करने के लिए या वैसा ही लकीर खींचने के लिए सच में किसी को दूसरा जन्म लेना पड़ेगा, क्योंकि इस जन्म में संभव ही नहीं है। ये बात बिल्कुल सही है कि पवन सिंह ने अब तक जो कर दिया है या जो पवन कर रहे हैं वो सबके बस की बात नहीं है, इसलिए पवन सिंह को पावर स्टार कहा जाता है। और आज हम ये सब एक बार फिर से कहने पर मजबूर इसलिए हो गए हैं क्योंकि साहित्य आज तक का मंच एक बार फिर से नई दिल्ली में सज चुका है, जिसमें शुक्रवार को यानी कल भोजपुरिया रंगत नाम के सेशन में भोजपुरी के अपने मशहूर सिंगर और पावर स्टार कहे जाने वाले पवन सिंह ने शिरकत की, जो कि भोजपुरी भाषियों के लिए बहुत ही गर्व की बात है। बाकी आज की इस वीडियो में हम इसी बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। कल लगभग साढ़े तीन बजे पवन सिंह अपने इंस्टा आईडी से लाइव आते हैं और लाइव ज्वाइन करने के बाद दिखता है कि पवन सिंह साहित्य आज तक के मंच पर खड़े रहते हैं और गाना गा रहे हैं। पवन सिंह को साहित्य आज तक के मंच पर खड़ा होकर गाना गाते देखना ये मेरे जैसे तमाम बिहार वासियों के लिए सुखद क्षण रहा होगा। ऐसा नहीं है कि पवन का साहित्य आज तक के मंच पर खड़ा होना ये कोई बहुत बड़ी उपलब्धि है। पवन सिंह से पहले भी भोजपुरी के ऐसे कई कलाकार हैं जो इस मंच पर पहले आ चुके हैं और अपनी कला का प्रदर्शन कर चुके हैं, लेकिन जिस पवन सिंह को अश्लीलता के लिए सबसे ज्यादा ट्रोल किया गया है, भोजपुरी इंडस्ट्री को हमेशा विवाद के लिए बदनाम किया गया है, जिस पवन सिंह पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए गए हैं, उस पवन सिंह का साहित्य आज तक के मंच पर खड़ा होना ये कहीं ना कहीं हम सबके लिए गर्व की बात होनी चाहिए। बाकी आपको बता दें कि सुरों के रंगमंच पर पवन सिंह ने न सिर्फ अपने गानों से समा बांधा, बल्कि उसी मंच पावर स्टार पवन सिंह अपने पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को भी लाइफ की भी कई सारी बातें शेयर करते हैं। पवन बताते हैं कि 2020 में जब लॉकडाउन चालू हुआ था उस वक्त पवन अपने गांव चले गए थे। पवन कहते हैं कि मैं बाहर जाकर मतलब किसी बड़े स्टूडियो में जाकर गाना नहीं गा पा रहा था, ऐसे में मैंने गांव में ही रहकर पुदीना गाना गाया और अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर उस गाने को रिलीज किया गया। पवन बताते हैं कि मैंने उम्मीद भी नहीं की थी कि मेरे गाने को इतना ज्यादा प्यार मिलेगा, मेरे पुदीना गाने को उम्मीद से ज्यादा लोगों ने प्यार दिया और पुदीना गाना भोजपुरी में ऐसा गाना है जिसको यूट्यूब पर अब तक 2.5 बिलियन लोगों ने देखा है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है।
इतना ही नहीं, पवन कहते हैं कि वो कुछ भी नहीं थे, लेकिन भोजपुरी भाषा और भोजपुरी इंडस्ट्री ने उन्हें इतनी शोहरत दी है कि वो देश दुनिया में जहां भी जाते हैं लोग उनके साथ एक सेल्फी लेने लग जाते हैं। हर मंच की तरह पवन इस मंच से भी अपनी जनता, अपनी ऑडियंस, अपने चाहने वालों को भगवान बताते हैं और पवन वहां मौजूद तमाम दर्शकों के लिए कहते हैं कि मेरी जनता मेरे लिए भगवान है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि बचपन में जो लड़का एक रुपए चुराने के लिए मार खाया था, वो लड़का कभी इतना बड़ा स्टार बन जाएगा। भावुक होकर पवन सिंह कहते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री में आने के बाद मैं सिर्फ पैसा नाम नहीं कमाया, मुझे यहाँ की जनता का भरपूर प्यार मिला है और बड़े बुजुर्ग गुरुओं का भर भर कर आशीर्वाद मिला है। यही सब देखकर लगता है कि पवन सिंह ने जो कर दिया है या पवन सिंह ने जो लकीर खींच दी है, उसको पार कर पाना इस जन्म में किसी के बस की बात नहीं है। अपनी इन्हीं सारी विशेषताओं के कारण पवन सिंह को पॉवर स्टार, वॉइस किंग, सुर सम्राट, सरस्वती पुत्र कहा जाता है। बाकी आपको बताते चले कि साहित्य आज तक के मंच से जाते जाते अंत में पवन सिंह ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए हीराबेन की गोद में जन्मा गाना गाकर सबको सुनाया और मोहित किया। अब पवन सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए जब गाना गाया तो लोगों ने इसका मतलब निकाला कि पवन सिंह जल्द ही राजनीति में एंट्री करने वाले हैं। बाकी आपको इस पर क्या कहना है, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।